Hi everyone, 21 जुलाई को आपका CA Inter का रिजल्ट्स निकला था and a very big congratulations to everyone जिनका रिजल्ट्स पॉजिटिव रहा है। यानी आपने जिस एफर्ट के साथ पेपर लिखा, जिस एक्सपेक्टेशन के साथ पेपर लिखा, वो मीट हो चुका है। आप जो सोचे थे वैसा हुआ है। So a very big congratulations to you. आप अभी एंजॉय कर सकते हो, थोड़ा मस्ती कर सकते हो। It's time for you to celebrate, क्योंकि एक, एक जिंदगी का एक फेज आपका पूरा हो चुका है। नेक्स्ट फेज के लिए आप तैयार करोगे, तैयारी करोगे। बट इस बार का रिजल्ट आपके सामने है। अगर हम दोनों ग्रुप का बात करें, ग्रुप 1 या ग्रुप 2, अगर आप बोल लो इंडिविजुअली, अगर हम दोनों ग्रुप्स का बात करें, आइदर, आइदर और करके ग्रुप 1 या ग्रुप 2, तो रिजल्ट रहा है लगभग 11 से 13% के बीच में। और अगर हम दोनों ग्रुप्स कंबाइंड का बात करें, group 1 and group 2 combined, both groups, उसका रिजल्ट रहा है 5.46% टू बी प्रिसाइज, लगभग 5.5% के आसपास, राइट। तो यानी जो बाकी के बच्चे दिए हैं, क्या वो लोग एफर्ट्स नहीं डाले थे? ऑफ कोर्स डाले थे। तो उसको मैं एक जिनका, जिनका नेगेटिव रिजल्ट आया उसको प्लीज फेलियर का टैग मत देना। मैं हमेशा से बोलता हूं इट्स जस्ट अ सेटबैक, वो एक नेगेटिव रिजल्ट है, बस उतना ही। उसको फेलियर का टैग मत देना, मत देना, वो बहुत बड़ा चीज हो जाता है। सो वो फेलियर का टैग नहीं लगेगा, वो बस एक नेगेटिव रिजल्ट है, एक छोटा सा सेटबैक है। वहां पे भी आपने एफर्ट्स बहुत डाला था, पर कुछ कारणवश नहीं हो पाया, उतना ही सा बात है। तो वो, और इसमें भी अगर आप स्पेसिफिकली बात करो ग्रुप 2 के बच्चों से, या अगर आप बात करो दो जो बोथ ग्रुप्स एक साथ दिए उन लोगों से, तो एक सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क वाला सब्जेक्ट रहता है EISSM। EISSM में रिजल्ट हमेशा हिस्टोरिकली ऐसा होता आया है, इस बार भी वैसा ही रहा है, थोड़ा ऊपर नीचे रहता है मार्क्स, राइट। तो स्पेशली फॉर ग्रुप 2 या बोथ ग्रुप्स जो अपीयर करते हैं उनमें एक, एक प्राइम जगह जहां मार्क्स थोड़ा सा ऊपर नीचे रहता है वो EISSM ही है। ये तो आप सभी जानते हो, ये यूजुअल ट्रेंड रहा है। कुछ तो रीजन ये सब्जेक्ट भी है, क्योंकि एकदम थ्योरेटिकल सब्जेक्ट हो जाता है, टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड सब्जेक्ट हो जाता है जो हमारे कंफर्ट जोन के बाहर रहता है, और कुछ तो रीजन इसका आईसीएआई का मार्किंग स्कीम भी है ऑफ कोर्स। तो यहां हम लोग वो प्रॉब्लम के बारे में बात नहीं करेंगे, यहां पे हम लोग सोल्यूशन के बारे में बात करेंगे, सोल्यूशन डिस्कस करेंगे कि भाई ऐसा क्या किया जाए कि जब हम लोग नेक्स्ट टाइम दे, नेक्स्ट टाइम जब एग्जाम दे तो ये प्रॉब्लम वापस से देखने को ना मिले, ऐसा हम क्या कर सकते हैं। और उसके लिए एक सोल्यूशन है, हम लोग गोल बेस्ड प्लानिंग करेंगे। यहाँ पे हम लोग, यहाँ पे आप मेरे साथ ये प्लान करोगे, गोल बेस्ड प्लानिंग हम लोग यहाँ करेंगे। सबसे पहले अपना गोल या ऑब्जेक्टिव दिमाग में क्लियर रखो कि आपका गोल क्या है, आप पाना क्या चाहते हो। और गोल कभी भी ये नहीं होगा कि आपको बस पास होना ही है EISSM में, that is a very small target जो आप अपने लिए सेट कर रहे हो, ये टारगेट कभी नहीं होना चाहिए। गोल आपका बेर मिनिमम होगा, मैं सबसे यही कहता रहता हूं, गोल आपका बेर मिनिमम होना चाहिए, एग्जेम्पशन के ऊपर जाना है, बेर मिनिमम गोल होगा एग्जेम्पशन।
या आप 70 प्लस जाओ, 80 प्लस जाओ, गोल्स वैसे होने चाहिए। पास होना गोल नहीं होता है, पास तो आप बाय प्रोडक्ट में हो जाओगे। आपका goal has to be high, तभी आप एफर्ट्स उस तरह से डाल पाओगे। तो सबसे पहला गोल सेट करो कि 60 प्लस तो बेयर मिनिमम लाएंगे इस बार EISSM में, that is your goal. अब वो गोल जो आपका मार्कशीट में आएगा, जो, जो दो डिजिट का एक नंबर होगा जो मार्कशीट में लिखा हुआ होगा, वो किस चीज का समरी होगा, that will be a summary of 3 hours of your exam. जो 3 घंटे आप एग्जाम में बैठ के लिखोगे, वही 3 घंटे का लिखा हुआ चीज आपका वो स्कोर में रिफ्लेक्ट करेगा। तो 3 आवर्स में आपने क्या लिखा, that matters a lot. तो वो 3 घंटे के बारे में हम बात करेंगे, और पर वो 3 घंटे आप क्या लिख पा रहे हो ये डिसाइड करेगा वो 1.5 दिन जो एग्जाम के पहले वाला 1.5 दिन का ब्रेक आपको मिलता है, वो 1.5 दिन में आपने क्या कवर किया। बहुत जगह प्रॉब्लम ये हो जाता है कि वो 1.5 दिन में हम आधा सिलेबस ही नहीं कवर कर पाते हैं। तो जब 1.5 दिन में सिलेबस कवर नहीं कर पाएंगे तो एग्जाम में याद कैसे आएगा? वो 3 घंटे में फिर लिखेंगे क्या अगर वो 1.5 घंटे में पढ़े नहीं? और 1.5 घंटे में तो आप तब वो सॉरी वो 1.5 दिन में तो आप पढ़, तब पढ़ पाओगे, तब सिलेबस कवर कर पाओगे अगर ये जो आपका प्रिपरेशन फेज है जो अभी आपका चल रहा है, जुलाई एंड पे हम है, अगस्त सितंबर अक्टूबर, तीन थ्री फुल मंथ्स जो आपके पास अवेलेबल है, और अगर आप सिर्फ ग्रुप 2 दोगे तो 10 दिन के 10 दिन नवंबर में भी आपको मिल जाएंगे। तो ये, ये लगभग 10 दिन, ये जो पीरियड है लगभग 3 से 3.5 महीने वाला, इसको हम लोग कैसे यूज करें ताकि ये जो हो गया ये है प्रिपरेशन फेज। तो ये प्रिपरेशन फेज को कैसे यूज करें ताकि वो 1.5 दिन बेस्ट पॉसिबल मैनर में यूज हो पाए, और वो 1.5 दिन को कैसे यूज करें ताकि हम 3 घंटे प्रॉपरली एग्जाम में लिख पाए, और वो 3 घंटे कैसे सही तरीके से लिखे। उसके बाद जो आपका मार्क्स आना है वो तो बस एक आउटकम होगा। तो एफर्ट्स ये 3 स्टेप्स में डिवाइड होने चाहिए। सबसे पहला चीज, सबसे पहला चीज हम आज का बात करते हैं जो हम प्रिपरेशन फेज में है। उसके बाद 1.5 दिन पे तो हम पहुंच ही जाएंगे, that will be linked to your preparation, and उसके बाद जो एग्जाम में लिखना है उसका बात कर लेंगे। तो इधर आओ मेरे साथ, देखो मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें EISSM एक 100 मार्क का अपना पेपर है, उस that is divided in 50 50, 50 for EIS 50 for SM। पर हम लोग उसको पूरे पेपर में डिवाइड करें तो मैं डिवाइड करता हूं इसको 30 मार्क्स एमसीक्यू, 15 EIS 15 SM। फिर 30 मार्क्स एमसीक्यू में उसको डिवाइड कर दो और रिमेनिंग 70 मार्क्स उसको कैसे हम लोग डिवाइड करते हैं, 35 EIS का रिटर्न रहता है, 35 SM का रिटर्न रहता है। इस तरीके से हम लोग इस पेपर को डिवाइड करते हैं। अब इसमें चाहिए क्या रहता है, अगर आप लेफ्ट साइड वाले पे फोकस करोगे एमसीक्यू वाले साइड पे, तो आप देखोगे एमसीक्यू वाले साइड पे फोकस करो, देखो एमसीक्यू का जो 30 मार्क्स है उस पे फोकस कैसे रहेगा। इसके लिए आपको चाहिए सबसे पहला तो कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी। ये आपको एमसीक्यूज किस तरीके से आते हैं, कुछ एमसीक्यूज होते हैं जो डायरेक्ट होंगे, कहीं से भी उठ के आ जाएंगे, कुछ एमसीक्यूज होंगे जो केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यूज होगा, तो case study based MCQs direct उठ के आ जाएंगे।
करेक्ट? तो ये एमसीक्यूज पे फोकस करने के लिए हम लोग को चाहिए कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी। अगर कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी आपको ऑन पॉइंट रहेगा तो आप एमसीक्यूज, वो 30 मार्क्स का एमसीक्यूज है, उसमें आप 25 प्लस तक पहुंच सकते हो। तो कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी होना चाहिए बेयर मिनिमम एक फर्स्ट लेवल पे। उसके बाद अपना फोकस रहेगा a lot of practice. MCQs को प्रैक्टिस करना है, कई सारा एमसीक्यूज तो प्रैक्टिस सेशन से ही उठ के आ जाएंगे, सेंस बना। तो ये तो अपना एमसीक्यू वाला फोकस रहा। दूसरा जो फोकस चलेगा वो है अपना रिटन, EIS का रिटन, एसएम का रिटन। इसको हम लोग डिवाइड करते हैं चार स्टेप्स में। चार स्टेप्स में डिवाइड किया जाता है। सबसे पहला है कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी। बिना समझे अगर आप कुछ भी चीज को लर्न करोगे वो पॉसिबल नहीं होगा, वो आप रिटेन नहीं कर सकते। तो सबसे पहला चीज होगा कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी लेना विद स्मॉल एग्जाम्पल जो हम लोग डे टू डे लाइफ में रिलेट कर सके, कुछ टेक्निकल एग्जाम्पल्स के साथ भी रिलेट करते हुए कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी लेना। कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के साथ साथ मेमोराइजेशन इज इंपॉर्टेंट, क्योंकि अगेन समझ तो आप पूरा चीज जाओगे, समझ तो आप बहुत लोगे, पर अल्टीमेटली एग्जाम में तो लिख के आना है। तो वो लिख के आने के लिए मेमोरी इज इंपॉर्टेंट, मेमोराइजेशन आपको करना है। और मेमोराइजेशन के लिए कहीं ना कहीं हम लोग कुछ ट्रिक्स एंड टेक्निक्स यूज करते हैं। न्यूमोनिक्स बना लो, स्टोरी फॉर्मेट में लर्न करने का ट्राई करो जैसे हम क्लास में करते हैं, वो चीज आपको फायदा देगा, राइट। और सिर्फ मेमोराइज करने से काम नहीं चलेगा। तो ये दो, दो पार्ट हुआ, ये अपना प्रिपरेशन वाला पार्ट चलेगा। उसके बाद जो जो हमने लर्न किया है ठीक वही वही चीज हमें रिवाइज करते हुए चलना है, ठीक वही वही चीज हमें रिवाइज करते हुए चलना है। उसी फॉर्मेट पे रिवाइज करो तब बेस्ट पॉसिबल होगा जिस फॉर्मेट में आपने लर्न कर रखा है। जैसे जैसे जो जो तरीके से आपने लर्न किया, जिस सीक्वेंस में लर्न किया, वही पैटर्न में रिवाइज करो for best possible retention, for best possible memorisation, right. और लास्ट में अगेन जैसा कि मैंने आपसे बोला एग्जाम में अपने को लिख के आना है, तो लर्न भी समझ लिया, लर्न भी कर लिया, रिवाइज भी कर लिया, पर जब तक लिख के थोड़ा बहुत प्रैक्टिस नहीं किया जाएगा तब तक हम एग्जाम में लिख नहीं पाएंगे, हमें लिखना नहीं आएगा। पता है क्या लिखना है, कंटेंट भी दिमाग में है, पर हम उसको फ्रेज नहीं कर पा रहे, उसको सजा नहीं पा रहे, तो वो लिखने का भी थोड़ा सा प्रैक्टिस रहना चाहिए। सेंस बना? तो ये चार स्टेप में हम लोग अपने रिटन, रिटन वाले पोर्शन को डिवाइड करते हैं और एमसीक्यू वाला तो चलो कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी और प्रैक्टिस से आ जाएगा। तो इसको हम लोग किस तरीके से करते हैं ये आपको स्क्रीन पे मुझे दिखाना है। जैसा फर्स्ट स्टेप, तीन स्टेप में मैं इसको डिवाइड करता हूं। तो अभी जो है वो फर्स्ट स्टेप चलेगा, which is, which is conceptual clarity. Conceptual clarity जो अगेन दोनों चीज के लिए इंपॉर्टेंट होगा, MCQs and written portion. Conceptual clarity तो चाहिए, उसके साथ साथ हम लोग चले जाएंगे संग में, हम लोग लर्निंग पे फोकस करेंगे, मेमोराइजेशन वो आपको अकेले से नहीं करना होगा, वो हम खुद फोकस करते हुए चलेंगे। कैसे करेंगे? क्लासेस के अंदर में क्लासेस का जो डिटेल्स है वो मैं आपको यहां पे दे दूंगा, पर पहले मैं आपको स्ट्रक्चर बता दूं जिससे आपके मन में भी एक फोकस्ड प्लान होना चाहिए।
बिना प्लान के अगर हम काम करेंगे तो वो कभी भी उतना इफेक्टिव नहीं हो पाता। तो थोड़ा सा एक प्लान्ड वे में जैसे हम चलने वाले हैं वो मैं आपको बता देता हूं, तो आपको भी ज्यादा क्लैरिटी रहे। सबसे पहला चीज होगा अपना कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी, जो हम लोग एग्जाम्पल्स के साथ लेते हैं और उसी के साथ हम लोग लर्न भी करते हैं। मेमोरी, मेमोराइजेशन पे अपना फोकस रहेगा, लर्निंग पे फोकस रहेगा, जिसके लिए मैं आपको, हम लोग बहुत सारा न्यूमोनिक्स वगैरह डिस्कस करते हैं, वो मैं ही आपको दूंगा। बहुत सारे केसेस में हम लोग स्टोरी फॉर्मेट में चीजों को याद करते हुए चले जाते हैं, पॉइंट्स को एक प्रॉपर सीक्वेंस में लिंक करते हैं जिससे कि बेटर तरीके से याद रहे। तो ये अपना फर्स्ट फेज होगा, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी लेना, लर्निंग करना with better some memory techniques and all, so that अपना रिटेंशन पे फोकस बना रहे। उसी के साथ साथ अपना रिवीजन आता है। अब रिवीजन पे कुछ बात करें, कुछ दो तीन चीज मुझे आपको बताना है। तो फर्स्ट फेज अपना रिवीजन का तो क्लास में ही चलता है, संग संग हम लोग रिवाइज करते रहते हैं, बीच बीच में पहले क्या पढ़ा है उसको रिवाइज करते हुए आगे चलते हैं ताकि थोड़ा सा चीज याद रहे, थोड़ा थोड़ा कंटेंट याद रहते हुए चले जाता है। और बीच बीच में जैसा कि अभी जो क्लासेस चल रहे हैं, बीच बीच में हमने कुछ चैप्टर्स को रिवाइज भी कर लिया है, ठीक उसी तरीके से हम लोग वैसे ही रिवाइज करते हुए चलेंगे। जिस तरीके से हम लोग पढ़ते हैं, जो मेमोरी ट्रिक्स हम लोग क्लास में डिस्कस करते हैं, बिल्कुल वही ट्रिक्स को बिल्कुल उसी सीक्वेंस में हम लोग रिवाइज भी करते हैं। इस चीज का फायदा क्या है, जैसे पढ़ा वैसे ही अगर रिवाइज किया, इससे फायदा क्या होगा पता है, आप अपने विजुअल मेमोरी पे, अ, प्ले कर पाओगे। जैसे सपोज करो अगर मैं आपको ये बुक दिखाऊं, ये अपना, ये अपना EIS का जो बुक है, जैसे इसी तरीके से, जैसे सपोज करो यहाँ पे हम लोग न्यूमोनिक्स जो बना रखे हैं, जैसे इधर न्यूमोनिक है, यहाँ पे आपको न्यूमोनिक दिखेगा, ये सब इस तरीके से हम लोग न्यूमोनिक्स की तरह से डिस्कस करते हैं, लर्न करते हैं। Obviously after giving concepts, concept के बाद ये लर्निंग में काम आता है। और जो अपना सीक्वेंस फॉलो होता है ना पॉइंट्स का, वो एक प्रॉपर, वो बेस्ट पॉसिबल लर्निंग फोकस के साथ फॉलो किया जाता है। और जब हम रिवाइज करेंगे, हम बिल्कुल यही बुक यूज करेंगे और बिल्कुल यही अपना जो न्यूमोनिक्स है इसी को यूज करते हुए रिवाइज करेंगे। तो होगा क्या, जब आपके पास सारे रिवीजन वीडियोस बन चुके होंगे, जब वो रेडी होंगे और जो आप पढ़े हो उसी चीज को अगर आप बार-बार रिवाइज करते जाओगे तो आपका जो विजुअल मेमोरी है वो काम पे लगता है। जो विजुअल मेमोरी है वो काम पे लगेगा। एग्जाम में जब कोई क्वेश्चन आएगा आपको पिक्चर की तरह दिमाग में याद आएगा कि हाँ ये इस पेज में था और यहां पे इस तरीके से हमने लिखा था, और उसको आप क्लियरली यूज कर पाओगे, करेक्ट। तो ये एक चीज है जो आपको ध्यान रखना है। ये एक चीज है, अगर आप सेल्फ स्टडी भी कर रहे हो कोई दिक्कत नहीं है, सेल्फ स्टडी तो 100% किया जा सकता है, आराम से किया जा सकता है। एक चीज का ध्यान रखना, जिस जहां से आप पढ़ रहे हो जहां से आप पढ़ रहे हो, लेट्स से आई से स्टडी मटेरियल से ही क्यों ना आप पढ़ रहे हो, पर रिवाइज भी वहीं वहीं से करते हुए चलना, वो बेस्ट पॉसिबल आपको हेल्प करेगा। तो जहां से हमने पढ़ा है रिवाइज भी अगर हम वहीं से करें और वहीं से उसी पैटर्न में करते हुए चले तो बेस्ट पॉसिबल अपना मेमोराइजेशन को सपोर्ट करेगा, बेस्ट पॉसिबल मेमोरी अपने लिए बना के देगा, रिटेंशन विल बी बेटर। तो ये एक चीज है जो आपको फोकस करना है रिवाइज करते टाइम, जो हम लोग क्लास में फोकस करते हैं। उसके बाद ये तो अपना रिवीजन के ऊपर में रहा, सेम मेमोरी ट्रिक्स टेक्निक्स को यूज करके रिवाइज करेंगे तो ये अपना पहला दोनों स्टेप खत्म। यहां पे हम लोग कंटेंट समझ के लर्न कर चुके हैं और यहां हम लोग टाइम, टाइम टू टाइम बीच बीच में रिवाइज करते हुए जा रहे हैं। अभी नेक्स्ट फोकस अपना क्या आएगा, नेक्स्ट फोकस क्या आएगा, उससे बाद इंपॉर्टेंट वाला फोकस जो एरिया रहेगा थर्ड स्टेप, ये दोनों इंपॉर्टेंट था, अभी उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो फोकस एरिया है वो है third step, which is your practice session, which is your practice session. Learn भी कर लिया, मालूम भी कर लिया, रिवाइज भी कर लिया, कंटेंट दिमाग में है, पर लिखना तो अल्टीमेटली पेपर में है ना। आप जो सोचोगे उस पर मार्क्स नहीं मिलेगा, लिखना तो पेपर में है, तो उसको हम लोग कैसे करेंगे। उसके लिए प्रैक्टिस सेशंस होगा दो टाइप का, एक होगा MCQ practice sessions. MCQ practice sessions में अगेन हम कुछ चैप्टर वाइज क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। चैप्टर वाइज क्वेश्चंस, हर चैप्टर का अपना अपना एक सेट ऑफ क्वेश्चंस होगा, वो प्रैक्टिस करेंगे, जो भी पॉसिबल वेरिएशंस है क्वेश्चंस के सब डिस्कस करेंगे। उसके बाद कुछ क्वेश्चंस है जो अपना केस स्टडी बेस्ड होगा, कुछ case study based MCQ questions जो आते हैं वो अपने डिस्कस करेंगे, और वो सारे चैप्टर्स खत्म होने के बाद ही हम कर सकते हैं, क्योंकि एक केस स्टडी से अलग-अलग चैप्टर्स से उठ के क्वेश्चंस आ जाता है, राइट। तो दोनों टाइप के क्वेश्चन वेरिएंट्स को हम प्रैक्टिस करेंगे, बहुत सारा क्वेश्चंस होगा। नेक्स्ट जो अपना रहेगा रिटन फोकस, वहां पे हम लोग रिटन एग्जाम्स, रिटन प्रैक्टिस करते हैं। रिटन प्रैक्टिस का फायदा क्या रहता है, अल्टीमेटली जो अपने को तीन घंटा एग्जाम हॉल में लिखना है, ये चीज का आइडिया मिलता है भाई अपने को लिखना क्या है और एग्जैक्टली किस तरीके से लिखना है। तो पॉइंट वाइज अपने चलते रहेंगे, हेड पॉइंट्स और की वर्ड्स पे अपना फोकस रहेगा जिस तरीके से होना चाहिए। एसएम के ऊपर में थोड़ा सा ध्यान देना, जो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस आजकल आने लगे हैं, केस स्टडी बेस्ड अप्रोच रहता है एसएम में, तो एसएम में हम लोग रिटन प्रैक्टिस में केस स्टडीज वाला फोकस रखेंगे। लर्न करते समय तो कॉन्सेप्ट्स लर्न करेंगे ही, कीवर्ड्स लर्न करेंगे ही, उसको याद भी रखेंगे, बट लिखते समय केस स्टडी क्वेश्चन जो आ सकता है वो हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, वो लिखने का प्रैक्टिस करेंगे, सो that आपको वो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस आए कि किस तरीके से डील करना है। सेंस बना। तो इस तरीके से हम लोग डिजाइन करके रखेंगे अपना पूरा का पूरा EISSM के कोर्स को। सबसे पहला कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग लर्निंग पे फोकस रहेगा। नेक्स्ट रिवीजन संग संग ही हम लोग रिवाइज भी करेंगे और एग्जाम के पहले भी रिवीजन चलता रहेगा मैराथन्स के फॉर्म में। तो ये जो फर्स्ट और सेकंड स्टेप है ये एक तरह से लिंक्ड है और मेरा ये सॉलिड रिकमेंडेशन है, एकदम गांठ बांध के रिकमेंडेशन को फॉलो करो, जहां से आप पढ़ रहे हो बिल्कुल वहीं से रिवाइज करते हुए चलो।
राइट। और थर्ड स्टेप अपना क्या रहेगा, रिवाइज पढ़ने के बाद, लर्न करने के बाद हम लोग फोकस करेंगे प्रैक्टिस पे, एमसीक्यू प्रैक्टिस और अपना रिटन क्वेश्चंस वाला प्रैक्टिस। और इन तीनों ही चीज को, इन तीनों ही चीज को मैंने यहां पे क्लब कर दिया है तीन अलग-अलग तरीके के बैचेस में। तीन अलग-अलग तरीके बैचेस में कुछ फर्क नहीं है, मतलब ऐसा फर्क नहीं है। देखो प्रैक्टिस सेशन तो तीनों में ही सेम रहेगा, जो अपना प्रैक्टिस सेशन है एमसीक्यू रिटन का वो तीनों में सेम रहेगा। फर्क बस इतना है, जैसे पहले मैं आपको बैच बता देता हूं, तीन अलग-अलग तरीके के बैचेस है, रेगुलर, Fast track और एक ब्लेंड है रेगुलर और Fast track का। रेगुलर में क्या है, जो अपना ऑनगोइंग बैच है, ऑनगोइंग बैचेस में EIS अभी चल रहा है, लगभग खत्म होने के कगार पे है, almost on the verge of finishing. तो एसएम का जो रेगुलर कोर्स शुरू होगा, एसएम वाला पोर्शन आप चाहो तो आप उसमें, अ, ज्वाइन कर सकते हो। That is वो एसएम वाला रेगुलर पोर्शन जो अभी शुरू होगा दस, दस बारह दिन के बाद। Fast track एक नया बैच आने वाला है एट अगस्त से, वो, उस, वो बैच हम लोग EIS से शुरू करेंगे, EIS खत्म होने के बाद एसएम में जाएंगे। एग्जैक्ट टाइम क्या रहेगा वो मैं आपको बता दूंगा, टाइमिंग हम लोग डिस्कस कर लेंगे बेस्ड ऑन, uh, सु-, वो सूटेबिलिटी जो मैक्सिमम लोगों के लिए कंफर्टेबल हो, मैक्सिमम लोग अटेंड कर पाए, वो वाला टाइम ही हम डिसाइड करेंगे। और एक ब्लेंडेड बैच होगा, ब्लेंडेड इन द सेंस क्या, EIS आप Fast track कर सकते हो क्योंकि रेगुलर तो जैसे अभी चल रहा है, तो EIS अगर आप चाहो तो आप Fast track कर सकते हो और एसएम आप चाहो तो रेगुलर कोर्स वाला एसएम अटेंड कर सकते हो। तो एक ब्लेंडेड बैच का भी आपके पास ऑप्शन है कि EIS आप Fast track ले लो, एसएम को आप रेगुलर में कर लो। कितने कितने क्लासेस हैं, कब कब ये शुरू होगा, आपके सामने सारा डिटेल्स है। रेगुलर बैच में 42 EIS के प्लस एसएम के 20 क्लासेस हैं। Fast track में लगभग 27 प्लस 11 है, ये सब टेंटेटिव है, दो चार ऊपर नीचे चलेगा। 27 प्लस 11 क्लासेस हैं Fast track बैच में। ब्लेंडेड का अगर बात करें, जो EISSM fast track वाला पोर्शन है वो तो सेम ही रहेगा, 27 का 27, और एसएम के केस में अगर बात करें तो ये 20 का 20 रहेगा। सेंस बना? तो इन टोटल 62, 38 या 47 क्लासेस हैं। मोड्स वगैरह सारे मोड्स में अवेलेबल है, ये एफ टू एफ मोड्स में अवेलेबल है, आप इसको, अ, डेट्स को मार्क कर लो, एफ टू एफ मोड्स में अवेलेबल है। अगर आप ब्लेंडेड बैच लेना चाहो तो एसएम का रेगुलर में आप आ सकते हो और Fast track EIS का Fast track पोर्शन में आप आ सकते हो। तो F two F live online modes available है with regular, with, uh, Google drive backup जो डेली बेसिस पे अपलोड होता रहेगा। दूसरा, गूगल ड्राइव, पेन ड्राइव या मोबाइल ऐप में रिकॉर्डेड क्लासेस अवेलेबल हैं। और, अ, अ, इसमें सबसे पहले आप फीस स्ट्रक्चर अगर देखना चाहो तो ये रहा आपके सामने फीस स्ट्रक्चर, ये रहा। 5600 is for regular course, 4300 is for Fast track और 4800 इज फॉर ब्लेंडेड। अगर हम EIS fast track plus SM regular का बात करें तो वो क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन ये है कि भाई कौन सा बैच लेना चाहिए। अगर आपके पास टाइम है तो रेगुलर बैच लिया जा सकता है। अगर आप पहली बार ग्रुप टू देने वाले हो या आपका कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी एकदम ही मिसिंग है तो आप रेगुलर बैच में आया जा सकता है, आप आ सकते हो। अगर आपका कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी थोड़ा सा लैकिंग है, आपने पहले पढ़ा है पर उतना इफेक्टिव नहीं हुआ, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी मिसिंग है, तो आप Fast track बैच में आ सकते हो। लेट्स से आपका इस बार का रिजल्ट नेगेटिव रहा है, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी और बेटर चाहिए, कुछ और बेटर तरीके से लर्न करना है, तो fast track batch is suitable for you. या अगर आपको कुछ बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो रहा है कि टाइम रेगुलर का नहीं है और Fast track का, Fast track का कंफर्ट नहीं आ रहा है, तो ब्लेंडेड में आ सकते हो, करेक्ट। पर बहुत ज्यादा कहीं पे डिफरेंस नहीं है, डिफरेंस सिर्फ इतना होता है कि रेगुलर में हम एग्जाम्पल ज्यादा ले लेते हैं, कुछ बहुत एक दो एग्जाम्पल ज्यादा हो जाता है, बस उतना ही, और रिवीजन एक दो बार एक्स्ट्रा हो जाता है। बाकी Fast track में भी हम एग्जाम्पल सारा डिस्कस करेंगे टाइम टू टाइम, उसमें भी हम लोग रिवाइज करते हुए चलेंगे। ऑब्वियसली Fast track में थोड़ा सा टाइम फोकस ज्यादा रहता है, रेगुलर में वो कम हो जाता है, इतना ही सा फर्क है। सेंस बना? फीस स्ट्रक्चर ये रहा आपके सामने है, और आपको अगर कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है, आप आराम से इन, इस नंबर 9831827268 पे आप कॉल कर सकते हो कोई भी क्वेरी के लिए, या ये अपना ईमेल आईडी जो है ranjanperiwalclasses15@gmail.com, इसमें मेल कर लो। कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है, हम लोग आपको आंसर कर देंगे। इनकेस आपको और भी कुछ पूछना है या कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हो एंड मैं उस पर रिप्लाई कर दूंगा। क्लियर है? सो, कोई भी क्वेरी है, कोई भी डाउट है, आराम से पूछो, कोई टेंशन नहीं है। और इस तरीके से हम लोग अप्रोच करेंगे ये तीन स्टेप। एक जो मेरा रिकमेंडेशन रहेगा वो दो तीन चीज आप बस ध्यान रखना, जब आप रिवाइज कर रहे हो सेम जगह से रिवाइज करना जहां से पढ़ा है। एक ही चीज को एक ही जगह से पढ़ना चालू करो और एग्जाम तक एक ही जगह से रेफर करते रहो, सो that आपका विजुअल मेमोरी बेटर बना रहे। अगर वो ये बेस है, अगर ये बेस सही है ना, तो फिर हम वो 1.5 डेज को किस तरीके से यूज करना है ताकि सारा सिलेबस कवर हो, रिटन प्रैक्टिस कैसे करना है, ये सब हम आराम से डिस्कस करते हुए चलेंगे, कोई टेंशन का बात नहीं होगा। Thank you so much, bye bye.